इस वीडियो में हम बात करेंगे Cartesian Product की। हम देखेंगे कि दो सेट्स का Cartesian Product कैसे लेते हैं और इस Cartesian Product की क्या प्रॉपर्टीज होती हैं। दो सेट्स मैं ले लेता हूं यहाँ पे, let's say set A, A comma B comma C और set B which is X comma Y. ये एलिमेंट्स हैं इन सेट्स के। ओके, अब Cartesian Product डेमोन्स्ट्रेट करने के लिए मैं इनको विजुअली रिप्रेजेंट करता हूँ यहाँ पे। तो ये मेरा सेट ए है एंड ये मेरा सेट बी है। सेट ए के एलिमेंट्स मैं यहाँ पे इस ओवल में लिख देता हूँ और सेट बी के एलिमेंट्स मैं इस ओवल में लिख देता हूँ, एक्स एंड वाई। अब हम इन दोनों सेट्स का Cartesian Product लेना चाहते हैं। इसको हम कुछ इस तरीके से लिखते हैं, ए क्रॉस बी। तो हम फाइंड करना चाहते हैं ए क्रॉस बी। ये फाइंड करने के लिए हम इसके पहले सेट यानी ए के हर एलिमेंट को बी के हर एलिमेंट के साथ पेयर करेंगे, कुछ इस तरीके से। ए का पहला एलिमेंट है ए, इसको हम पेयर करते हैं बी के पहले एलिमेंट के साथ जो कि है एक्स। इसको मैं लिख सकता हूँ ए कॉमा एक्स, और ये जो पेयरिंग है ये हम ब्रैकेट्स के अंदर करेंगे। इस पेयर को हम Ordered Pair बोलते हैं। इसकी बात हम थोड़ी देर में करते हैं, पहले हम सारी पेयरिंग्स कंप्लीट कर लेते हैं। ए को मैंने पेयर किया एक्स के साथ, इसी तरीके से मैं ए को पेयर कर सकता हूँ वाई के साथ भी। ये मेरे को देगा ए कॉमा वाई, है ना। अब ए को मैंने पेयर कर लिया बी के सारे एलिमेंट्स के साथ, तो अब मैं अगले एलिमेंट के पास जाऊंगा। ए का अगला एलिमेंट है बी और इसको पेयर करूंगा बी के सारे एलिमेंट्स के साथ। तो अब बी को मैं पेयर करूंगा एक्स के साथ। This gives me B comma X. Similarly next मैं क्या करूंगा, बी को पेयर करूंगा वाई के साथ, अगला एलिमेंट वाई है, तो this gives me B comma Y. Y को येलो से लिख लेते हैं। नेक्स्ट ए का आखिरी एलिमेंट जो कि सी है, इसको भी मैं पेयर करूंगा बी के सारे एलिमेंट्स के साथ। So this will give me C comma X and then finally this will give me C comma Y. C को पेयर करूंगा मैं आखिरी एलिमेंट के साथ बी के, जो कि है Y. So this gives me C comma Y. तो इस तरीके से मैंने सारे पेयर्स बना लिए ए के बी के साथ, और इन सारे पेयर्स को मैं डाल दूंगा एक सेट में ये सेट जो कि है इन सारे पेयर्स का, this set is what I call the Cartesian product of A and B. यानी कि Cartesian product A cross B एक सेट है पेयर्स का, Ordered Pairs का, जिसमें पहला एलिमेंट पहले सेट से आता है और दूसरा एलिमेंट दूसरे सेट से आता है, और हम ऐसे सारे कॉम्बिनेशंस बना के इस सेट को कंप्लीट करते हैं। अब बात करते हैं कि ये Ordered Pairs क्या होते हैं। Ordered पेयर बेसिकली एक ऐसा पेयर है नंबर्स का जिसका ऑर्डर या सीक्वेंस मैटर करता है। यानी कि अगर मैं एक Ordered पेयर लिखूं वन कॉमा फोर और एक दूसरा Ordered पेयर लिखूं फोर कॉमा वन, तो ये दोनों सेम नहीं होंगे। यही मतलब है Ordered पेयर का। पेयर का मतलब दो नंबर्स, राइट, और ऑर्डर्ड का मतलब कि सीक्वेंस मैटर करता है, द सीक्वेंस मैटर्स। इसका एक कॉमन एग्जाम्पल जो हमने स्टडी किया हुआ है वो है कोऑर्डिनेट्स। अगर आपको याद हो तो जब हम कोऑर्डिनेट्स प्लॉट करते हैं एक प्लेन में तो वन कॉमा फोर लिखा है या फोर कॉमा वन लिखा है वो मैटर करता है। अगर मैं इन दोनों को प्लॉट करूं कोऑर्डिनेट प्लेन में तो वन कॉमा फोर, वन यानी एक्स एक्सिस में वन और फोर यानी वाई एक्सिस में फोर, वन कॉमा फोर मेरा यहाँ पे कहीं पे आएगा और फोर कॉमा वन मेरा एक्स एक्सिस में फोर होगा और वाई एक्सिस में वन होगा, फोर कॉमा वन मेरा यहाँ पे कहीं पे आएगा। तो clearly these two things mean very different. So this one comma four is an ordered pair. तो इन Ordered पेयर को लिखने के लिए हम Maths में ब्रैकेट्स का यूज करते हैं। जब हमारा ऑर्डरिंग या सीक्वेंस मैटर नहीं करता तो हम ये ब्रैकेट्स नहीं लगाएँगे, बट जब हमारा सीक्वेंस मैटर करता है तब हम ये ब्रैकेट्स लगाते हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर मेरे पास एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन हो, let's say x square plus four x minus five equal zero, और मैं इसको सॉल्व करूँ तो मेरे को दो सॉल्यूशंस मिलते हैं, x is equal to one and minus five. यहाँ पे हमें ब्रैकेट लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है क्योंकि ये दोनों हम ऐसे भी लिखें x is equal to minus five और वन तो भी करेक्ट है। यहाँ पे ऑर्डर मैटर नहीं करता, बट यहाँ पे करता है। तो जिन केसेस में एक पेयर का ऑर्डर मैटर करता है उनको हम बोलते हैं Ordered Pairs. और जैसा कि हमने देखा, जब हम Cartesian Product लेते हैं तो जो ये Ordered Pairs बनते हैं इनका सीक्वेंस सेट्स के सीक्वेंस के अकॉर्डिंग होता है। यानी कि मैं ए क्रॉस बी कर रहा हूँ तो मैं ए कॉमा एक्स का Ordered पेयर बना सकता हूँ, बट एक्स कॉमा ए का Ordered पेयर नहीं बना सकता। यानी कि ये जो पहले एलिमेंट्स हैं इन Ordered Pairs में, जो कि यहाँ पे हैं ए, बी और सी, ये सारे पहले सेट से आते हैं, और जो दूसरे एलिमेंट्स हैं जो कि यहाँ पे हैं एक्स और वाई, ये हमारे दूसरे सेट से आते हैं, x और y दूसरे सेट से। हम a कॉमा x को x कॉमा a नहीं लिख सकते, ओके? तो अगर हमें a क्रॉस b करना है तो हमारा ये सेट बनता है। इसी की जगह अगर हमें b क्रॉस a करना होता तो हमारा सेट चेंज हो जाता, तो हमारा आंसर डिफरेंट होता। ये चीज़ हम वेरीफाई कर लेते हैं b क्रॉस a को फाइंड करके। इससे पहले कि मैं ये करूँ, मैं आपको एनकरेज करूँगा कि आप इस वीडियो को पॉज करके एक बार ये खुद से ट्राई करो। तो होपफुली आपने इसको ट्राई कर लिया होगा। अब हम इसको यहाँ पे सॉल्व करते हैं। तो मुझे b क्रॉस a फाइंड करना है, तो यहाँ पे मैं b को a के लेफ्ट में लिख लेता हूँ। ये करना ज़रूरी नहीं है, but I like it this way. We need to find b cross a, all right. तो हम वही करेंगे जो हमने पहले किया था। हम b के हर एलिमेंट को a के एलिमेंट्स के साथ पेयर करेंगे और एक सेट बनाएंगे। तो स्टार्ट करते हैं। पहले हम x को पेयर करते हैं a, b और c के साथ। तो x मेरा पेयर होगा a, फिर b और फिर c, और इससे मेरे को तीन Ordered Pairs मिलेंगे, x comma a, x comma b and x comma c। और फिर हम b के दूसरे एलिमेंट को a के सारे एलिमेंट्स के साथ पेयर करते हैं। So this will give me y a, y b and y c, y comma a, y comma b and y comma c। तो ये मेरा हो गया ये set complete. So this is B cross A and this is different from A cross B. A cross B में यहाँ पे हमारे ये एलिमेंट सारे रिवर्स थे, and as we saw ordered pairs में x comma a is not the same thing as a comma x. एक फाइनल चीज़ हम देख लेते हैं इस वीडियो को एंड करने से पहले, वो ये कि नंबर ऑफ एलिमेंट्स कितने होते हैं Cartesian Product में। यहाँ पे अगर हम देखें तो हमारे पास 1, 2, 3, 4, 5 and 6। This is the number of elements in B cross A, 6. और अगर मैं आपसे पूछूं कि what was the number of elements in B, so that was 2, and what was the number of elements in A, so that was 3. So you can see कि 2 into 3 is equal to 6. This in fact turns out is a general property. अगर मेरे पास कोई भी दो सेट हो A और B और उनके एलिमेंट्स हो, फॉर एग्जाम्पल उनके नंबर ऑफ एलिमेंट्स हो P और Q फॉर एग्जाम्पल, तो जो Cartesian Product होता है उसके number of elements in general P into Q के बराबर होते हैं। तो इस चीज़ को आप यूज़ कर सकते हो न्यूमेरिकल्स में, बट मेन पॉइंट था इस वीडियो का समझना कि Cartesian Product क्या होता है और उसको हम कैसे निकालते हैं।